दिल्ली के कालकाजी इलाके में एक महिला का अपनी मा का पीटने का वीडियो सोचल मीडिया पर वायर हो रहा है वीडियो में वृद महिला बालकनी में खड़ी है जिसे उनकी बेटी बालपूरवक कमरे में खीच कर ले जाती है माहिला की प्रती रोटकने पर युने फपड जढ़ाती है मामले के जांकारी में पुलिस की एक तिम वृत महिला की घर नियू जञंकारी के मताबिगत घटना का वीडियो एक प holder लोसी दोहरा बनाया गया शरम के लिए सब्धिक कर लिहुत शरंकर ले सब्दायां हैं सब्सक्तों खिंप कर तो it is क्यों सब्सक्राइब कर लेकिनी पुजर। इतने बुचरुका इस जरम कर एक से घृति कि अत्रीचितकर सबस्रेसिय। कि इतने बुजरु का अरत को मार रही है तो पर दो भूल रही है समय थोड़ी शरम कर लिए उसको शरम, क्या शर्म कर रही है तो ते अपना तो यह तस्वीर है कई तरह के सवाल खड़ी कर रहे हैं एक बेटी इतनी कूर कैसे हो सकती है बेटी और मा का रिष्टा बहुत पवित्र बहुत खास और बहुत कंसर्ण से भरा होता है एक दूसरे को समझने कि वो हद लगातार इस रिष्टे में देखी जा सकती है तो शायद दूसरे रिष्टे में नहीं होती हद से गुजर कर प्यार करते हैं मा बेटी एक दूसरे को लेकिन यहां पी जो तस्वीर हम देख रहे हैं वाकई बहुत खराब है निंदनी है शर्मनाख है और यह भी बताने के लिए काफी है कि आज कि इस दौर में शायद रिष्टों के जड़ जाते हैं 80 साल की मेला हैं आपको बता दें 60 साल जूसरं की बुजर मेला को पीटती हुई बेटि तस्वीरों में небies भो रही है यह कि सपर तकी आड़ी के रिष्टों को परिवाश चेह obserecht कर ने-क कोशिश है प्रूर बेटी का कलेजह एक बार भी नहीं तर्क Τा है क ये तस्वीर कई तरह के सवाल ख़़े करती है और ये सोचने पर मजबूर करती है कि समाज के सोर जा रहा है। सोचल मीडिया पर ये वाइरल हुआ है वीडियो जिसके बाद अब एक नई बहस छिड़ चली है मा बेटी के इस रिश्टिकुरे करते हैं। ये पांच शे हाथ वो पहले बीज लगा चुकिते हैं। ये ही देखा। अक्सर होता है। ये अक्सर होता है। नॉमली ये नहीं कि एक दिन हो गया या दो दिन हो गया। तीन दिन जब भी वो आती है वो ऐसी करती है।